Dear Students, चलिए हम लोग चलते हैं क्लास 10 के लिए सब्जेक्ट साइन्स को पढ़ना स्टार्ट करता है जैसा कि आपको पता होगा हम लोग 10 क्लास में NCRT की बुक फॉर फॉलो करते हुए रसाइनिक अभिकिरिया हम समिकरन चैप्टर को पढ़ रहे थे सब चीज पढ़ने के बाद हम लोग NCRT के अभियास को कोश्चन को कर रहे थे और आपको याद है अभियास के कोश्चन को हम लोगोंने कोश्चन नमबर 6 तक के किया था ध्यान रहे 6 में हम लोगों को संथूलित करना था जो आप लोगोंने किया तो चली हम आगे पढ़ते हैं साथवे नंबर कोशन के तरफ साथवे नंबर में दोस्त क्या बोल रहा है कि हमें वहाँ पे लिखा हुआ है रशाइने कभी किरिया सब्दों में लिखा हुआ है ठीक है आपको उसको समिकरन में लिख कर और उसे संथुलित करना है तो पहले साथवा नंबर में कौन कौन से फर्मूला यूज करना है जरा उसके वारे में हम बात कर लेते हैं क्या है ना क्यमेस्ट्री में आपको फर्मूला याद करना जरूरी है इसलिए हम पिछले वीडियोस या पिछले क्लास में हम बता भी चुके हैं आपको कि आप एक फार्मूला का एक अलग पेज पे जितना इस चैप्टर में फार्मूला मिला है उसका नाम के साथ उसका सुत्र भी एक तरफ एक जगा पे नोट कर लिजे और उस रसायनिक सुत्र क तो आप अगर याद रख लेते हैं यह चैप्टर बहुत इजी लगेगा क्योंकि सब चीज जो है ना वह फार्मूला पर बेस्ट है जैसे कि साथवा नंबर कोश्चन उसी से बनेगा जिसको फार्मूला याद रहेगा हालांकि यह सब फार्मूला तो आप बलेंगे कि सर प करने के लिए आप नोट में उसकी आगे या पीछे लिख दिजैगा कि यह सबसारा फर्मूला यूज है साथवे götर में तborn बात करें हम कि साथवे 처ों में तर मूला यूज है जैसे तो जे सी ए को एच का हॉल टो दो इसका किसका फर्मूला होगा हम नाम बोले रहा है नबर में फर्मूला युंज्य यह स Architect कि SOOOOH का तुई इसका किसका फर्मूला होगा हमना बूलता रहा है यह कैलसियन है टीर को लिएख देख दीजिएगा कैलसियं महीड़कोसाइड फर्मूला सी मेज का हल टू ठिक आativas तो CO2, इसका नाम होता है carbon dioxide, नाम बोलते जा रहे हैं, आप लिखते चलिए, CO2 carbon dioxide, ध्यान दिजएगा, इस सब फाल्दू का सुत्र नहीं है, बहुत important सुत्र है, और ये सब अगर पता रहेगा, तभी आपको अभियास का NCRT का रसाइनी का विकिरिया समीकरन वाले चेप्टर में साथवा नुमबर आपको समझ में आएगा, CO2 का carbon dioxide, फिर लिखे, CACO3, इसका नाम होता है calcium carbonate, calcium carbonate, नाम लिख दिजे calcium carbonate, फिर H2O, इसका होता है gel, इसका तो पता ही होगा, फिर zinc, जेडन का मतलब होता है zinc, फिर आगे बढ़िए, AZNO3, AZNO3 का होता है, silver nitrate, लिख दिजेगा यहाँ पे, silver, silver nitrate, ठीक है, silver nitrate का formula क्या होता है, AZNO3, फिर होता है, ZNNO3, इसका मतलब होता है zinc nitrate, ZN का मतलब zinc, और NO3 का मतलब nitrate, सबका नाम लिखते चलिए, ZNNO3 का मतलब zinc nitrate, फिर आगे बढ़िए, तो AG, AG का मतलब होता है silver या चांदी, इसी को silver भी भोलते हैं, या फिर चांदी भी भोलते हैं, ठीक है, फिर आगे बढ़िए, तो AL, AL मतलब सिर्फ aluminum, अलूमिनियम, ठीक है, aluminum, फिर आगे बढ़िए, तो Cucl2, इसको पढ़ते हैं, copper chloride, फिर next, ALCl3, aluminum chloride, इसको बोलते हैं, aluminum chloride, ठीक है, फिर अगर बात करते हैं, आगे, Cu, Cu का मतलब होता है, copper, इसी को हम लोग तामबा भी बोलते हैं, copper या तामबा, फिर, barium chloride का formula, BACL2, इसका नाम होता है, barium chloride, ठीक है, barium chloride, फिर, K2SO4, K2SO4 का नाम क्या है, इसका, तो किया मतलब potassium, SO4 का मतलब sulfate, तो यह हो जाता है, potassium sulfate, ठीक है, फिर क्या है अगला, BASO4, ध्यान देजेगा, BASO4, इसको बोलते हैं, हम लोग, barium sulfate, barium sulfate, BASO4, फिर, KCL, इसका मतलब होता है, potassium chloride, potassium chloride, ठीक है, तो कुल मिलाकर, इतने सारे जो, हम लोग formula लिखें, यह सिर्फ साथ में नंबर में काम करेगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, ने, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, यानि कि 16 जो formula है, question number 7 में हम लोगों का यूज होगा, ठीक है, इसे लिए तो बोल रहे न, कि जब यह chapter पुरा का खतम हो जाएगा, तब आपको एक जगह formula, एक जगह पे आप सुत्र को इकठा कर लिजेगा, और उन सभी सुत्रों को याद कर लिजेगा, ताकि हम लोगों को कभी भी यूज पढ़े, तो हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, अब दिखाते हैं, सातवा का पहला ए नंबर कोशन, सवाल पहले पढ़े लिजे सातवा नंबर कोशन क्या बोल रहा है, कि जो लिखा गया अभी किरिया है, उसको आप समीकरन के रूप में लिखे, ठीक है, और समीकरन के रूप में लिख कर, आपको उसको संतुलित भी करना है, ठीक है, आपको क्या करना है संतूलित भी करना है जैसे पहला सवाल क्या बोला ऐसे लिखा हुआ हिंदे में लिखा हुआ है कैल्सियम सरी कैल्सियम हाँ हाँ है कैल्सियम हाइड्रोकसाइड पलस कार्बन डाई ऑक्साइड कर्बन डाई ऑक्साइड फिर ऐसा है मतलब तिर का निशान फिर कैल्सियम कार्बोनेट कैल्सियम कार्बोनेट क्लस जल ठीक है देखिए अब आपको साथमा का सिर्फ यह नंबर कुशन बता देते हैं और वैसे ही आपको इसका answer लिखना है तो इसका उतर क्या लिखेंगे तो इसका उतर बहुत simple है दोस्त किसके लिए simple है जिसको方 फर्मुला याद है जिसको फर्मुला याद नहीं है उसके लिए hard हो जाएगा इसलिए तो बोल रहे हैं इसलिये तो बोल रहे न कि अभी तक तो ह ठीक है और उनको इसी चैप्टर के साथ कहीं बीच में एक पेज पे लिकर चिपका देना है और आपको रिविजन करेंगे तो उस टाइम आप फर्मुला को एक जगे रहे तो याद करने में आसानी होगी क्योंकि यह सब जो सारा हम इकठा की है यह सिर्फ साथवे नंबर में क लिखवाए हैं क्योंकि साथवे नंबर के लिए सफिसेंट है कैल्सियम हड्रोक्साइड का फर्मुला जानते हैं सी ए ओ एच का हॉल्टू ठीक है इसके जगह फिर प्लस है सवाल में तो प्लस कर दिया फिर कार्बन डायोक्साइड है तो कार्बन डायोक्साइड का में वाल है तो सी ए सी ओ3 यहां पर लिख दिजिए सी ये डरी प्लस ज्म जल बिखकि दीजियेत फ़र्मुला हमने चुके हैं एच टू यहां में संतुलित करने के लिए सवाल देख पा रहे हैं अब लिखने के वाद इसको संतूलित करना है यहां पर देख लिए संतूलित करते हैं कैल्सियम कितना है एक्ठो कैल्सियम एक्ठो है यहां भी कल्सियम एक्ठो है इधर ऑक्सिजन टूटल कितना है तो ऑक्सिजन यहां पर ब्रैकेट है तो ऑक्सिजन हो गया दो और यहां ऑक्सिजन दो तो टूटल ऑक और एक मिलकी इधर भी चार हो गया तो हम लोगों को यहां पर कुछ नहीं करना पड़ेगा यह संतूलित शमिकरन यहां पर लिख सकते हैं यह संतूलित शमिकरन है अगर मान लियकरन पड़ता तो कर देते इस तरीके से भत हम लोगों को आंसर करना आपको बूक में ऐसा करके सवाल दिया हुआ हैblis में हिंधी में हमको उसको समी करन के रूप में लिखना है तो कब लिख पाएंगे दोस्ति जब फर्मुला याद रहेगा तभी न उस फर्मुला को वहां पर रखने के बाद आपको फिर मिला लेना है कि कि इतना संक्या किधर यानि कि संतुलित करना है जिसको अंग्रेजी में बैलेंस करने के लिए भी बो खुद से इंचु जो को अपलाई करना पड़ेगा और आप खुद अपलाई करके उनको संतुलित कीजेगा फिलाल हम बढ़ते हैं कोश्चन नमबर एट पर एट नमबर कोश्चन क्या बोल रहा है लिखा जाए पहले कोश्चन निम्न अविकिरिया के लिए संतुलित रसायनिक समिकरन लिखिए एवं अविकिरिया का प्रकार बताईए अविकिरिया का प्रकार बताईए चलिए यहां पर कोश्चन क्या क्या बोल रहा है सेम देखिए साथ में जैसा ही कोश्चन यहां पर भी है साथ में जैसा ही यहां पर भी कोश्चन है लेकिन दूस्तों इसमें कौन-कौन सा बात बोल रहा है एक तो बोल रहा है कि रसायनिक समिकरन लिखना है देखिए अब तुरा तुसको संतूलित किजिए संतूलित करने के बाद अभिकिरिया का पहचान करना है अभिकिरिया का प्रकार बताना है समझ रहे ना कोश्चन क्या बोल रहे है यानि जो आठवा नंबर कोश्चन है दोस्त इसमें बोल रहा है कि जो लिखा हुआ है जैसे स्तात्मा क लाकर और फिर संतुलित कर रहे थे हैं सेम काम आठवा में भी है लेकिन एक काम बढ़ गया इसमें अभी किरिया का प्रकार बताना है तो अभी किरिया का प्रकार हम लोग समझते हैं ना कि सन्योजन बियोजन प्रतियस्थापन द्वी सरी प्रतियस्थापन हां विस्थापन द्वी विस्थापन यह सब सारा हम लोग पढ़े हुए हैं ठीक है तो चलिए अब हम लोग इसके लिए जो पहला सवाल है आठवा का पहला सवाल उसको देखते हैं क्या बोल रहा है पहला में बोल रहा है यहां पर पूटैसियम ब्रुमाइड क्या बोला आप कोशन लिख लि अचीम मीचा पूटैसियम करते हैं के कोई भी चीज छूटे नहीं तो अगर आप पूटैसियम ब्रुमाइड का फ़र्मूला नहीं पढ़े होंगे या त बाना चाहिए और आपको एक यह जब चैप्टर खतम हो जाएगा ना तभी आप लिखेगा वही ज्यादा स्रुटेबूल होगा ठीक है ने तो ऐसा भी कर सकते हैं कि जितना फार्मूला यूज हो गया है आप उन चीजों को लिखते चलिए और नया नया फार्मूला को उसमें एड करते जाएग पलसमिले लिखा है बैरियम आड हिंदी में अंडरियम आयो डाइड को भी एक ₫ां फो फार्मूला िसफ थयं तीरकाण शोनलियों फिर कनिसान दिए यहां पर बनाया है उसमें पूटेसियम टानaloो ड्रत क्या लिखा है वहाँपे पूटेसियम है उर्ट फरव मूला की आ बैरियrices मिर्माइड तो बैरिय का फरुर मूझे लेकिन दोस्तु हम जैसा कि सवाल प्ड़ रहे हैं राशानिक समींकरन लिखना है संतूलित करना है अभिकरिया का प्रकॉर बताना है यहाँ पर सबसे पहले अभिकरिया का प्रकॉर varit तो हम यास्ट मों देखेंगे फिलाल इसको चिक करते हैं कि क्या दोनों तरफ किस से हम लोग गुना करना पड़ेगा तो K, B, R में K कितना है इधर? एक्ठो और तो नहीं है K तो इधर भी K का संख्या मिला लेजिए K का संख्या एक्ठो तो दोनों तरफ तो एक्वल हो गया K का संख्या एक्वल अच्छा, B, R इधर कितना है? B, R एक्ठो है दोस्त B, R यहाँ पर कितना है? एक्ठो लेकिन इधर B, R कितना है? दोठो इधर B, R दोठो है इसलिए हम यहाँ 2 से मल्टिप्लाई करा दिया तो जब जैसे ही 2 से multiply करा दिया अब के का संख्या कितना हो गया 2 अब समझो चीजों को हम यहाँ पे इसको देखर इस BR को देखर कि BR का संख्या 2 था इसको देखते हुए हम क्या करा दिया इधर 2 से गुना तो 2 से गुना करा है तो के भी तो 2 हो गया यानि पूटेसियम भी तो 2 हो गया अब यहाँ पे पूटेसियम तो अभी फिलाल एक ही है तो इसको 2 करने के लिए इसको भी 2 से गुना कर दिया अब 2 से गुना किया अब हम लोग आगे मिला लेते हैं दोस्त आप जैसा कि देख पारे होंगे यहाँ पे कि अब 2 हो गया हम लोगों को के तो यहाँ पे आई कितना हो गया आई का संख्या भी तो 2 हो गया और हम लोगों के आई के संख्या 2 चाहिए ही था तो कोई प्राब्लम नहीं है अब दिये यहाँ पे कितना है एक थो यहाँ पे भी बैरियम एक थो है इस तरीके से हम लोगों को अब संतुलित हो गया तो अब संतुलित करने के बाद यहाँ पर विकिरिया का प्रकार भी बताना है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे हम लोग जानते हैं ना द्वीबी स्थापन में कि दो योगिक में दो दो तत्व होते हैं और एक का अपना i2 तो यह वाला जो के है मतलब कि पोटैसियम यह जो है किसी दूसरे के साथ है क्या समझते हैं कि दो योगिक में दो तत्व का आपस में यायनों का अदला बदली होता है यानि कि दोनों आपस में बदा जाती है जिसे के की दोस्ती बियार की साथ ती लेकिन के की दोस्ती दूसरी के साथ हो गई यह की दूस्ती यह थी इस। नब्सत्रापन विक्रिया हो गया च मिन्नब्र सवाल के बोल रहे हैं घी नमब्र की जींग कारभॉनेट बिनम्रक में क्या बोला हिंदी में लिख हुआ है जींग कारबॉनेट तो दोस्ट अगर का बार-बार बोल रहे है फर्मॉला अभी और न्यू होगा आपके हिसाब से आप जरूर ST पर मुला वाल एक कठा जहां कर रहे होंगे वहां नोट कर लिजेगा जिंक कार्बोनेट बोल रहे तो जिंक कार्बोनेट का फर्मुला था जेड एन CO3 इसको पढ़ते हैं Gink Carbonate उसके जगह पर लिख दिया अब फिर तीर का निसान है सवाल में तीर का निसान दे दिया फिर बोल रहा है Gink Oxide Gink Oxide का फर्मूला JNO ये Gink Oxide हो गया JNO प्लस C02 C02 का मतलब Carbon Dioxide तो C02 का फर्मूला हो गया Carbon Dioxide वहां लिखा हुआ था सवाल में Carbon Dioxide उसके जगह पर हम लोग फर्मूला लिख दिये अब आप देख पा रहे होंगे कि क्या ये संतुलित है और नहीं है तो फिर आपको करना पड़ेगा देख लो बैज जेडेन कितना है एक यहां भी जेडेन एक है चलो कोई दिक्कत नहीं है Carbon कितना है एक यहां Carbon कितना है एक चलो अभी भी ठीक है इधर Oxygen कितना है तीन यहां Oxygen भी कितना है दो और एक तीन यहां एक है और यहां दो है तो दो और एक तीन तो यहां लिखेंगे यह संतूलित समिकरन है यह पहले से ही संतूलित समिकरन है हमको यहां पर करना नहीं पड़ा लेकिन दोस्त अभी यह तो बताना पड़ेगा ना कि अभिकिरिया का कौन सा प्रकार है तो हम लोग सिख़्े हुए हैं कि जब अभिकारक के एक अनो वियोजित होकर तूटकर प्रतिफल या उत्पाद में क्योंकि हम लोग जानते हैं तीर के निशान के बाई और के जो भी चितने भी चीजें होती है उसको अभिकारक कहा जाता है लेकिन तीर के निसान के दाई और की चीजों को प्रतिफल या उत्पाद बोलते हैं क्या बोलते हैं प्रतिफल या उत्पाद तो आप यहां से देखो भई कि अभिकारक में एक ही अनु है जेडें सीयो थ्री एक ही है लेकिन इसका विखंडन हो इसका जो उत्पाद बन रहेता जो परतीफल बन रहेहाँ, दो याादधिक प्रकार में बंट जा रहे तो ऐसे को हम लोग याद किया हुएं कि इसको वियोजन अभिकिरिया कहते है वियोजन का मतलब होता है तूट जाना अभिकारक का एकल अनू तूट कर दो या दो से अधिक योगिक बनाते हैं तब हम उसको वियोजन अभिकिरिया कहते हैं तो यहाँ पर लिखेंगे यह वियोजन अभिकिरिया है तो यह संतुलित समिकरन भी पहले से है और इसका विकेरिया का परकार बताना था तो इसके नीचे यह परकार बता के तब हम लोगों का अंसर होगा यह नहीं कि सिर्फ यह समिकरन लिख दिया तो हम लोगों का अंसर होगा क्यों किस सवाल में क्या बोला तीनों चीज बताने इ है अब अगले कोश्चन की तरह बढ़ते हैं कि आठवा का आठवा है ना हाँ यहां आठवा है आठवा का सी नंबर में क्या से नंबर कोश्चन बोलता है जरह देखते हैं सी नंबर में बोल रहा है कि हाइड्रोजन यहां क्या बोल रहा है दोस्त हाइड्रोजन बोल रहा है तो hydrogen का formula तो हम लोग H लिखते हैं ना hydrogen का मतलब होता है H लेकिन दोस्त जैसे ही समिकरन लिखा जाता है ना समिकरन में आप लिखेंगे तो hydrogen 2 का इस्तेमाल किया जाता है ध्यान रखेगा इस बात तो आप कहीं इस बात को ध्यान से देखिए क्योंकि आप पढ़े होंगे कि hydrogen का सर formula तो H होता है लेकिन समिकरन लिखते वक्त H2 का इस्तेमाल किया जाता है तो इसलिए हम लोग यहाँ पे H2 का इस्तेमाल किया हुए हैं क्योंकि समिकरन के रूप में हम लोगों को लिखना है सवाल में बोला hydrogen तो hydrogen के formula H के बजाए हम लोग H2 को लिखना पड़ेगा फिर plus है सवाल में plus लिख दिया फिर से बोला chlorine तो chlorine का formula पड़े होंगे chlorine को CL से सुचित करते हैं लेकिन दोस्तों याद रखिएगा हम लोगों का चुकि कि समिकरन में यूज करना है समिकरन में chlorine का इस्तेमाल करना है तो यह CL2 बन जाता है क्या बन जाता है CL2 फिर Gibbs क्या बन रहा है Gibbs यानि कि इस से हम लोगों को अविक्रिया करके सवाल में लिखा है hydrogen chloride hydrogen chloride का दोस्तों formula HCl यह formula हम पहले ही बता चुके है hydrogen chloride का formula होता है HCl ठीक है अब यहाँ पर hydrogen chloride लिखा हुआ था हम HCl लिख दिये हैं ठीक है क्योंकि formula से ही related हम लोगों को लिखा जाता है अच्छा एक चीज और बताते चलें कि इसका hydrogen chloride भी नाम है और hydrochloric अमल भी इसको कहा जाता है तो जब आप formula एक अठा कर रहे होंगे न तो इसका दो-दो नाम होता है तो दोनो नाम का जिक्र वहाँ पर किजिएगा क्योंकि जब हम लोगों को याद कर लेंगे तो इसका दोनो नाम याद रख लेंगे हो सकता है कि कोई पूछ दे hydrogen chloride का क्या formula है तो HCL बताना होगा या फिर कोई पूछ दे hydrochloric अमलक क्या है उसका formula बताओ तो पर भी हम लोग HCL ही बताएंगे तो यहाँ पर हम लोगों को hydrogen chloride बोला तो उसका formula HCL होता है इसलिए इसका दो-दो नाम है बिल्कुल आप याद रखेगा इसको जरूर से जरूर note down कर लिजेगा तो अब आप देख पारोंगे समिकरन तो लिख लिया लिखने के बाद अब हम लोगों को संतुलित करना है तो संतुलित पहले करो तो यहाँ पर hydrogen कितना है वही दो यहाँ पर hydrogen कितना है एक तो हम कभी भी बोले हैं की संतुलित करने के लिए हम इसा इधर ही गुणा करते हैं नीचे गुणा नहीं किया जाता है संतुलित करने में ठीक ना तो हम लोगों ने यहाँ दो से गुणा कर दिया दो से गुणा करने के बाद इधर भी hydrogen 2 हो रहा है लेकिन इधर chlorine अब कितना हो गया तो chlorine भी 2 हो गया और यहां already पहले से chlorine की संख्या 2 है तो अब हम लोग को यहां 2 से गुना करने के बाद यह समिकरन क्या हो गया संतुलित हो गया अब दोस्त यहां पे समिकरन भी हम लोगों ने लिखा संतुलित भी कर लिया लेकिन अब इसका अविकिरिया का प्रकार बताना है कि कीस तरह का अविकिरिया है तो हम लोग यहाँ पर देख पा रहोंगे अभिकारक में कितना अनु है अभिकारक में यहाँ पर दो अनु है वह अभिकिरिया, जिस अभिकिरिया के अभिकारक में दो या दो से अधिक अनु मिल कर, एकल उतपाद का निर्मान करते हैं, एकल, एकल मतलब एक उतपाद करते हैं, तो दोस्तों, इसको हम लोग बोलते हैं, यह सन्योजन अभिकिरिया है, यह सन्योजन अभिकिरिया है, ठीक तो D बोल रहा है दोस्त मैगनेशियम तो देखिए मैगनेशियम का फर्मूला होता है M G अब देखिए आपको जो है ना केमेस्ट्री में कुछ चीज़े हैं जो आपको गौर करने वाली चीज़े हैं क्योंकि आपका सवाल पर सवाल होगा हम एज़ा स्टूडेंट जानते हैं क्योंकि हम लोग भी जब पढ़ा करते थे ना तो अकसर डाउट हुआ करते थे हम लोग को भी कि सर हमको तो समझा नहीं आ रहा है आपने क्या बोला कि हाइड्रोजन का फर्मूला H होता है लेकिन उसको जब हम लोग इस्तेमाल करते हैं अविकिरिया में तो H2 लिखते हैं सर आपका बात हम लोगोंने मान लिया लेकिन सर मैगनिसियम का तो फर्मूला हम लोग उनों Mg पढ़ा है लेकिन आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो Mg 2 क्योंने लिख रहे हैं तो ये चीजे कब होंगी, आप जानते हो न दोस्त, कि प्रैक्टिस मैन प्रफेक्ट, एक मैन को एक मानो को प्रैक्टिस ही उसको प्रफेक्ट बनाता है, तो हम लोग प्रैक्टिस करते हैं, जब आप प्रैक्टिस करोगे न, तो तुमको अल्रेडी पता चल जागा कि मैगनि मैगनिस्यम में ऐसा कुछ नहीं होता है लेकिन हाइड्रोजन क्लोरीन फासफोरस सलफर में ही ऐसा कुछ होता है आप जब चीजों को आगे पड़ोगे फिर पता चलेगा लेकिन अभी फिलहाल आप ऐसा समझो कि अच्छा हाइड्रोजन और क्लोरीन ही उसको दो करके समीकरण में इस्तेमाल किया जाता है लेकिन मैगनिस्यम में इस्तेमाल दो करके नहीं किया जाता है आपका डाउट क्लियर हुआ कि जो लोगों कोई जेनरल डाउट से कि सर आपने बोला हर्डोजन का फर्मूला एच लेकिन उसको इस्तेमाल करते हैं आज टू यूज किया माना आपका बात भी माना लेकिन मैगनिस्यम का सफिर ऐसा क्यों नहीं करते हैं तो दोस्त एक अपवाद है आप इनको चीजों को ग कि अथे आप सवाल देखोंगे तो यहां लिखा मैगनिस्यम फिर जोड फिर यहां पे लिखा हईड्रो कलोरिक अमल सफ dash जैते हैं गर तूं नहीं पता होता तो हइड्रो कलोरिक अमल का फर्मूला हमें हीचे współ:" होता है है अब यह क्या है। यह क्या हम लोगों को दे रहा है reaction करके Magnesium Coolride Magnesium Coolride का formula होता है MgCl2 Magnesium Coolride Magnesium Coolride का formula MgCl2 अगर आप इसके बारे में नई जान रहे हैं पहली बार ये formula मिल रहे है Magnesium Coolride आप जरूरी कठा केज़ेगा चून चून कर देखो पढ़ने वाले students का एक ही पहचान होता है कि आखिर हम को ये चीज़ हम क्यों नहीं कर सकते हैं आखिर हम भी तो ऐसा कर सकते हैं ये तो easy है लेकिन easy कब है easy किस के लिए है जिसको ये formula याद रहेगा तब न तो जो चीज़े हम को जरूरी है हम उसके लिए काम करेंगे अब पढ़ने वाला student क्या करेगा कि अच्छा ऐसा बात है कि हमको तो क्योंकि पढ़ने वाला लकाओ को ये समझ में आ जाता है कि आखिर यहाँ पे चीज़ें क्या हो रहे तो यहाँ पे कुछ दिमाग नहीं लगाना है लेकिन फर्मूला रखना है सिर्फ जिसे हिंदी में बोला मैगनिस्यम कुल्राइड हमको उसको एम जी सीयल टू लिखना है लेकिन फर्मूला याद रहेगा तब ना आप गदम आपसे बेलकुल प्लीज रिक्वेस्ट है कि आप चैप्टर खतम होने के बाद या फिर अभी से ही एकदम सुरु से जो लिखेप्टर जहां से सुरु किया है और जो नया नया नाम हम बोले भी है हो सकता है कि हम सुत्र का हर बार नाम नहीं लिखे होंगे लेकिन बोले जरूर होंगे उन्त चीजों को आप जरूर नोट कीजिए गा किसारी सर्फ का फ़र्मूला क्या नाम बोले हैं ठीक है या फिर उसका नाम क्या बताया जा रहा है वी6 फर्मूला को चून के तो हम क्या वोला कि हाइड्रोजन जो है नंदोस्त अकेला नहीं होता हो एचग्टू के साथ होता है देखो यही तुम्हारा प्रक्टिस हो जाएगा जहां कहीं भी अगर hydrogen आगा तो तुम H2 तुरत लिखेगा यही तो practice है अगर तुम्हारा magnesium आगा तो खाली mg लिखेगा तो कुछ ऐसे भी है जिनको आपको practice करने से चीजें आ जाती है फिलाल हम लोगों का यह रासाइनेक समिकरन complete हो गया लेकिन complete होने के बाद आप देख पार होंगे कि हमको तो संतू लेती समट्रीख चलो मिलालो है तो इसको दो करने के लिए दौ से कुना कर दिया तो दो हैड्रोप गया लेकिन जब संतुलित समिकरन हो गया तो अब हम लोग क्या देख रहे हैं कि यह किस तरीके काव millimeter थैं तो दोस्तों हम आपको कई बार बता चुका है कि जब एक अकेला व्यक्ति दोनों की दोस्ति को तोड़ देता है दीख रहे हैं इसमें इतना सकती है कि दोनों को क्या कर दिया तोड़ के और उसके साथ दोस्ती कर लिया आप सुचो ऐसा कोई ब्यक्ति है कि जो दोनों दोस्ती को अकेले होते हुए तोड़ के और उसके साथ दोस्ती कर लेना ये कहलाता है विस्थापन अविकिरिया इसको हम लोग बोलते हैं विस्थापन अव अविकिरिया है ठीक है तो इस तरीके से आप टूटल कोश्चन को कर सकते हैं चलिए उसके बाद हम लोग नेक्स कोश्चन पर आता है यह आठवां का पुरा कंप्लेट हो गया अब कुश्चन नमबर नाइन पर आता है चलिए नाइन कोश्चन लिखा जाए उसमा छेपी एव उसमा छेपी एवं उसमा सोसी अविकिरिया का क्या अर्थ है उसमा छेपी एवं उसमा सोसी अविकिरिया का क्या अर्थ है प्रश्चन वाचक चेन उदाहरन दिजिए उदाहरन दिजिए चलिए सवाल में क्या बोला कि उस्मा छेपी अविकिरिया और उस्मा सोसी अविकिरिया का क्या अर्थ है और इनका हमें अविकिरिया का उदाहरन भी देना है ठीक है लेकिन आपको तो हम सिर्फ उस्मा छेपी के बारे में बताए हैं क्योंकि बुक में उस्मा 6 पी कहीं जिक्र था लेकिन जस्त इसका उल्टा होता है उस्मा सोची जैसे कि दोस्तों सन्योजन अभी के रिया और बियोजन अभी करिया दोनो उल्टा है क्यों कि सन्योजन में विविकारक के एक के दो जाध दो से अधिक अनुasındaं उत्पाद में एक ही अनु बनाते हैं लेकिन इसका विपरीत इसके उल्टा वियोजन विकिरिया में क्या होता है तो अविकारक में एक ही अनु रता है लेकिन वो तूट जाता है और बहुत सारा विखंडन हो जाता है उसका उत्पाद बनने में तो उसी तरीके से उस्मा छेपी के बारे में पढ़े हैं क्या पढ़े हैं उस्मा छेपी के बारे में कि अगर अभिकिरिया होने के बाद उतपाद के साथ साथ उस्मा निकलता है उस्मा छेपी कहलाता है तो उस्मा सोसी उसका उल्टा है कि उत्पाद में उस्मा निकल रहा है तो अगर अभी कारक में उस्मा परियोग होगा तो उस्मा सोसी ये विकिरिया कहलाएगा तो फिलाल नवा कोश्चन जो है उस्मा छेपी और उस्मा सोसी ये विकिरिया किसे कहते हैं इसका उदाहरन क्या हो सकता है इसको हम लोग करेंगे next day अगले class में तो आज के लिए इतना धन्यवाद